इस वीडियो में मैं आपको कंप्लीट प्रोसेस बताऊंगा कि किस तरीके से हम लोग Parrot os का Live Persistence Pen-drive बनाएंगे। तो पहले मैं आपको बता दे रहा हूँ Live Persistence Pen-drive होता क्या है। तो जैसे ही हम किसी भी ऑपरेटिंग सिस्टम का Live Persistence Pen-drive बना लेते हैं तो उस ऑपरेटिंग सिस्टम को हम अपने कंप्यूटर में बिना इंस्टॉल किए ही पेन ड्राइव के थ्रू रन कर सकते हैं। मीन्स हमें उस ऑपरेटिंग सिस्टम को अपने कंप्यूटर में इंस्टॉल करने की कोई ज़रूरत नहीं है। आप अपने उस पेन ड्राइव को जिस जिस भी पेन ड्राइव को Live Persistence Pen-drive बनाए उस पेन ड्राइव को आप अपने कंप्यूटर में लगा देंगे एंड उस ऑपरेटिंग सिस्टम को आप अपने कंप्यूटर में लाइव रन कर सकते हैं बिना इंस्टॉल किए हुए। आप अपने पेन ड्राइव से, आपको इंस्टॉल करने की कोई ज़रूरत नहीं है। तो इस वीडियो में मैं आपको कंप्लीट प्रोसेस बताऊंगा कि किस तरीके से हम लोग Parrot os का Live Persistence Pen-drive बनाएंगे। तो उसके लिए हमें तीन चीज़ों की ज़रूरत है। सबसे पहले हमें क्या करना है कि एक पेन ड्राइव लेना है एंड उस पेन ड्राइव का साइज़ कम से कम आठ जी बी होना चाहिए। तो मैं आपको दिखा दे रहा हूँ अपना पेन ड्राइव। तो आप देख सकते हैं, जैसे मैं यहाँ this PC पे क्लिक करता हूँ तो आप देख सकते हैं ये अमन नाम का एक मेरा ये पेन ड्राइव है जो कि आठ जी बी का ये मेरा पेन ड्राइव है। एंड दूसरा चीज़ हमें क्या चाहिए कि जो Parrot os है हमें उसका I S O image को download करना है। तो सबसे पहले हम लोग अपना गूगल क्रोम ओपन कर लेंगे एंड यहाँ पे सिंपल से सर्च करेंगे Parrot os। तो जो मैं लिख के सर्च कर रहा हूँ आप वही लिख के सर्च कर लेंगे। तो जैसे ही हम लोग Parrot os लिख के सर्च करेंगे तो ये पहली वेबसाइट आएगी parrotsec dot O R G and ये आपको यहाँ पे दिख रहा होगा Parrot Security। तो हम लोग इस पर क्लिक करके इसकी ऑफिशियल वेबसाइट को ओपन कर लेते हैं। तो आप देख सकते हैं ये पैरट का ऑफिशियल वेबसाइट ओपन हो गया है। तो हमें क्या करना है कि Parrot os का I S O image को download कर लेना है। तो हम लोग download पे क्लिक करेंगे, आपको यहाँ राइट साइड में download बटन दिख रहा होगा। तो यहाँ पे देख सकते हैं कि जैसे ही मैंने ये download पे क्लिक किया तो एक नया पेज ओपन हुआ एंड ये आपको दिख रहा होगा सिक्योरिटी एडिशन। तो सिक्योरिटी एडिशन बेसिकली कुछ काफ़ी ज़्यादा इसमें फीचर आता है। इसको डिज़ाइन बेसिकली किया गया है रेड टीम ऑपरेशन के लिए, पेनेट्रेशन टेस्टिंग के लिए, हैकिंग सीखने के लिए। एंड जो सिक्योरिटी एडिशन है वो आपको फोर पॉइंट एट जी बी का है एंड आप इसको यहाँ से download कर सकते हैं। एंड फिर एक और एडिशन है home edition. Home edition means basic use के लिए, इसमें कुछ खास आपको मीन्स ये नॉर्मल यूज के लिए है, इसमें आपको कुछ ज़्यादा फीचर नहीं मिलेगा। तो हम लोग होम एडिशन को download नहीं करेंगे, हम लोग सिक्योरिटी एडिशन को download करेंगे। तो मैं यहाँ सिक्योरिटी एडिशन पे क्लिक करता हूँ एंड यहाँ download पे क्लिक करता हूँ। तो आप देख सकते हैं जो ये पैरट ऑपरेटिंग सिस्टम का I S O image है वो download होना स्टार्ट हो गया एंड ये फोर पॉइंट एट जी बी का है। तो मैं आपको यहाँ पे दिखा दे रहा हूँ download में जाके। तो आप यहाँ मेरे स्क्रीन पे देख सकते हैं जो पैरट ऑपरेटिंग सिस्टम का I S O image था सिक्योरिटी एडिशन वो download हो रहा है एंड इसका टोटल साइज फोर पॉइंट एट जी बी है। तो ये 26 मिनट में download हो जाएगा। तो मैं इसको कैंसिल कर दे रहा हूँ। कैंसिल मैं इसको इसलिए किया हूँ कि मैं इसको पहले से ही download करके रखा हूँ ताकि आपका टाइम वेस्ट नहीं हो। तो मैं आपको दिखा दे रहा हूँ। मैं अपना फाइल एक्सप्लोरर ओपन किया एंड यहाँ मैं ये download फोल्डर में गया तो आप यहाँ पे देख सकते हैं कि मेरे में कंप्यूटर में Parrot Security जो ओ एस है वो पहले से ही मैं ऐसे डाउनलोड करके रखा हूँ। एंड तीसरा चीज़ हमें क्या चाहिए, हमें rufus को डाउनलोड करना है। rufus एक सॉफ्टवेयर है जो बूटेबल पेन ड्राइव बनाने में हेल्प करता है। तो आप सिंपल से rufus लिख के अपने कंप्यूटर स्क्रीन पर सर्च कर लेंगे गूगल क्रोम में। तो जैसे मैंने rufus लिख के सर्च किया तो आपको यहाँ पे ये दिख रही होगी पहली वेबसाइट rufus dot I E. हम लोग यहाँ पे ये भी नीचे लिखा हुआ दिख रहा होगा क्रिएट bootable USB drive. तो हम लोग इस फर्स्ट लिंक पे क्लिक करके इसको ओपन कर लेते हैं। तो मैं बता दे रहा हूँ rufus क्या है। rufus एक सॉफ्टवेयर है जिसके थ्रू आप किसी भी पेन ड्राइव को बूटेबल पेन ड्राइव बना सकते हैं। तो हम लोग इसमें नीचे स्क्रॉल करेंगे एंड फिर आपको यहाँ पे इसको डाउनलोड करना है। तो ये जो आपको सेकंड दिख रहा है, सेकंड ऊपर से दूसरा, एंड जिस पे कि मैं माउस लाया हूँ तो ये ब्लू कलर में आ गया है। rufus three point two twenty one portable one point three M B का है। तो हम लोग इस पर क्लिक करके इसको डाउनलोड कर लेते हैं। तो ये ऐड आ गया तो मैं इसको क्लोज कर दे रहा हूँ। तो आप देख सकते हैं ये मेरा rufus download हो गया। तो मैं डाउनलोड फोल्डर में आता हूँ। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे मेरे स्क्रीन पे कि मेरे कंप्यूटर में rufus download हो गया। तो जो हमें तीन चीज़ का ज़रूरत था, एक पेन ड्राइव का ज़रूरत था जिसका साइज़ कम से कम आठ जी बी होना चाहिए था, वो भी हमारे पास है। दूसरा चीज़ हमें चाहिए था कि हमें Parrot os का I S O image चाहिए था, तो उसे भी हमने डाउनलोड कर लिया। एंड तीसरा चाहिए था हमें rufus, तो ये तीनों चीज़ हमारे पास हो गया है। अब हम लोग क्या करते हैं, इसका बूटेबल पेन ड्राइव बनाते हैं। तो अब हमें सबसे पहले क्या करना है कि rufus को ओपन करना है। तो आप इसको शो इन फोल्डर पे क्लिक करेंगे तो आप देख सकते हैं ये मेरा जहाँ डाउनलोड फोल्डर में डाउनलोड हुआ था ये ओपन हो गया। तो हम लोग पहले इसे ओपन करते हैं। तो मैं इस पर डबल क्लिक करता हूँ ओपन करने के लिए। तो यहाँ पे ये मेरे से पूछ रहा है do you want to allow Rufus to check application and update online, तो आप इसको यस पे क्लिक कर देंगे। एंड ये देखिए ये मेरा rufus ओपन हो गया। एंड जो ये मेरा पेन ड्राइव था इस, उसको इसने ऑटोमेटिक सेलेक्ट कर लिया। आप देख सकते हैं यहाँ डिवाइस में दिख रहा होगा अमन, ये जो मेरा पेन ड्राइव का नाम था और आठ जी बी का पेन ड्राइव था, तो इस पेन ड्राइव को ऑटोमेटिक ये सिलेक्ट कर लिया है। एंड अगर आपके कंप्यूटर में दो तीन पेन ड्राइव लगा हुआ तो आपको पेन ड्राइव को सिलेक्ट करना है, बट मेरे कंप्यूटर में एक ही पेन ड्राइव लगा हुआ है तो इस वजह से इसको उस पेन ड्राइव को इसने ऑटोमेटिक सेलेक्ट कर लिया है। एंड अब आपको दिख रहा होगा यहाँ पे नीचे बूट सिलेक्शन, यहाँ पे डिस्क और I S O image है। तो जो अभी हमने I S O image को डाउनलोड किया था, Parrot os का I S O image, उसको हमें सेलेक्ट करना है। तो आप सिंपल से यहाँ सेलेक्ट पे क्लिक करेंगे एंड वो मेरा डाउनलोड फोल्डर में था तो मैं इस डाउनलोड फोल्डर पे आता हूँ। एंड ये देख सकते हैं आप मेरा कि ये Parrot Security का I S O image है। तो हम लोग इसको इस पर क्लिक करके इसको सेलेक्ट कर लेते हैं। एंड फिर मैं यहाँ ओपन पे क्लिक करता हूँ। एंड अब आप देख सकते हैं जो Parrot os का हमारा I S O image था उसको ये सिलेक्ट कर लिया है। अब हम लोग नीचे आते हैं तो आपको यहाँ पार्टीशन स्कीम दिख रहा होगा। तो पार्टीशन स्कीम में हम लोग इसको एम बी आर पे ही रहने देंगे। देख सकते हैं पहले से भी एम बी आर था, हम लोग इसको एम बी आर पे ही रहने देंगे और इसमें हम लोग कोई चेंज नहीं करेंगे, जो जैसे है वैसे ही रहने देंगे। एंड फिर आपको क्या करना है, यहाँ से स्टार्ट पे क्लिक करना है। तो मैं यहाँ स्टार्ट पे क्लिक करता हूँ तो देख सकते हैं ये मेरे से पूछ रहा है, ये हाइब्रिड इमेज डिटेक्टेड है। तो इसमें आपको दो ऑप्शन दिख रहा है, I S O image mode recommended और डी डी इमेज मोड। तो जो आपका ऊपर में दिख रहा है I S O image mode recommended, आप इसी पर रहने देंगे, ऊपर वाले पे सिलेक्ट एंड फिर ओके कर देंगे। तो फिर यहाँ पे ये मेरे से परमिशन मांग रहा है तो आप इसको यहाँ यस पे क्लिक कर देंगे।
एंड फिर ये बोल रहा है कि आपका ये पेन ड्राइव को फॉर्मेट करेगा, तो आप इसको यस ओके पे क्लिक कर देंगे। एंड अब आप यहाँ पे देख सकते हैं जो Live Persistence Pen-drive बनाने का प्रोसेस था वो स्टार्ट हो गया है। एंड इसको कंप्लीट होने में 10 से 15 मिनट का टाइम लगेगा। तो अगले 10 से 15 मिनट के अंदर ये जो हमारा पेन ड्राइव है ये Parrot os का Live Persistence Pen-drive बन के रेडी हो जाएगा। एंड ये 0.1% हुआ है, तो जब ये 98 या 99% होगा तो मैं वहाँ से वीडियो को कंटिन्यू करूँगा। तो आप मेरे कंप्यूटर स्क्रीन पर देख सकते हैं कि जो मैंने Parrot os का Live Persistence Pen-drive बनाने का प्रोसेस स्टार्ट किया था वो 100% हो गया है एंड ये अगले कुछ सेकंड में कंप्लीट हो जाएगा। एंड अब आप यहाँ पे देख सकते हैं कि यहाँ पे इसने ये लिख दिया रेडी, मीन्स जो मेरा Parrot os का Live Persistence Pen-drive बनाने का प्रोसेस था वो कंप्लीट हो गया है एंड ये मेरा Parrot os का Live Persistence Pen-drive बन के रेडी हो चुका है। तो अब हम लोग क्या करेंगे, इसको क्लोज कर देंगे एंड फिर हम लोग यहाँ this PC पे क्लिक करेंगे। तो this PC पे क्लिक करने के बाद आप देख सकते हैं कि यहाँ पे लिखा हुआ है ये Parrot Security का ये मेरा Live Persistence Pen-drive बन गया है। तो जैसे ही मैं इस पेन ड्राइव को निकाल के दोबारा से अपने कंप्यूटर में लगाऊंगा तो इसका यहाँ पे ये साइन चेंज हो जाएगा। वही साइन है कि वो मेरा Parrot os का Live Persistence Pen-drive बन के रेडी हो चुका है। तो मैंने अपने पेन ड्राइव को निकाल दिया एंड मैं इसको यहाँ लगा रहा हूँ दोबारा। तो अब आप मेरे यहाँ कंप्यूटर स्क्रीन पे देख सकते हैं कि इसका ये साइन चेंज हो गया है। यही साइन है कि ये मेरा Parrot os का Live Persistence Pen-drive बन के रेडी हो चुका है। तो अब मैं क्या करूँगा, इसको अपने कंप्यूटर में लाइव रन करूँगा, मीन्स इसको बूट करूँगा इस पेन ड्राइव के थ्रू। तो सबसे पहले मैं बता दे रहा हूँ, ये मेरा कंप्यूटर डेल का है एंड डेल के कंप्यूटर का जो बायोस मेन्यू है वो F12 से ओपन होता है। एंड अगर आपके पास HP का कंप्यूटर है तो HP का बायोस मेन्यू F9 से ओपन होता है। एंड अगर आपके पास और कोई दूसरा कंपनी का, मीन सोनी का है या फिर आसूस का है, Lenovo का है, तो मैं उसका बायोस की आपको डिस्क्रिप्शन में बता दूंगा एंड उस अकॉर्डिंग आप अपना बायोस की दबाएंगे। तो हमें क्या करना है कि अपने कंप्यूटर को रीस्टार्ट करना है एंड जिस टाइम आपका कंप्यूटर चालू हो रहा होगा उस टाइम आप अपना बायोस की दबाएंगे। तो मेरा ये कंप्यूटर डेल का है तो इस वजह से मैं F12 दबाऊंगा एंड आपका कंप्यूटर जिस भी कंपनी का है तो आप उस अकॉर्डिंग आप अपना बूट की दबाएंगे एंड वो बूट की आप अपना डिस्क्रिप्शन में चेक कर लेंगे कि आपका कौन से कंपनी का कंप्यूटर है एंड उस अकॉर्डिंग बूट की दबाएंगे जब भी आपका कंप्यूटर रीस्टार्ट हो रहा होगा तो। एंड फिर आप अपने पेन ड्राइव से उसको बूट कराएंगे। तो आप मेरे कंप्यूटर स्क्रीन पे देख सकते हैं एंड मैं अपना यहाँ कंप्यूटर को रीस्टार्ट कर ले रहा हूँ एंड जिस टाइम मेरा कंप्यूटर चालू होगा उस टाइम मैं F12 दबाऊंगा क्योंकि मेरा ये डेल का कंप्यूटर है। तो मैं यहाँ से ये रीस्टार्ट पे क्लिक कर ले रहा हूँ एंड मेरा ये कंप्यूटर रीस्टार्ट होगा एंड जैसे ही ये चालू होने लगेगा तो आप F12 दबाना स्टार्ट कर देंगे। तो मैं यहाँ पे F12 दबाना स्टार्ट कर दिया हूँ।
जैसे ही मैंने F12 दबाया तो ये मेरा बायोस मेन्यू ओपन हो गया। एंड अब मेरे को क्या करना है कि मेरे को इसको पेन ड्राइव से बूट करवाना है। तो आपको यहाँ पे सबसे ऊपर दिख सकता है ये USB डिवाइस लिखा हुआ है, मीन्स मेरा पेन ड्राइव है। एंड नीचे है जो मेरा ये साटा जीरो, ये टेकी का ये एसएसडी कंप्यूटर में लगा हुआ है। तो हमें क्या करना है कि अपने पेन ड्राइव से बूट करवाना है। तो हम लोग क्या करेंगे, इसको कीबोर्ड से अप एरो की बटन दबा के इसको USB डिवाइस पे लेके चले जाएंगे एंड इंटर बटन दबा देंगे पेन ड्राइव से बूट करवाने के लिए। तो मैंने इंटर बटन दबा दिया है एंड अब आप देख सकते हैं ये जो Parrot os का ऑफिशियल पेज है वो ओपन हो गया। तो अब हमें क्या करना है कि इसको लाइव रन करवाना है। तो लाइव रन करवाने के लिए हम लोग इसमें एडवांस मोड पे जाएंगे। तो हम लोग डाउन एरो की बटन दबाएंगे कीबोर्ड में। तो जैसे मैंने डाउन एरो की दबाया तो ये एडवांस मोड में आ गया एंड फिर हम लोग एंटर दबाएंगे एंड उसके बाद हम लोग इसको परसिस्टेंस पे ले जाके इंटर दबा देंगे रन करवाने के लिए। तो आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं कि मैं यहाँ परसिस्टेंस पे आ गया एंड मैं इसको यहाँ से इंटर दबा देता हूँ। तो अब ये जो मेरा स्टार्ट होगा पैरट ऑपरेटिंग सिस्टम वो लाइव परसिस्टेंस पेन ड्राइव के थ्रू होगा एंड ये लाइव मेरे कंप्यूटर में रन होगा बिना इंस्टॉल किए हुए। इसमें आपको एक से दो मिनट का टाइम लगेगा, तो आप एक से दो मिनट तक वेट कर लेंगे। तो आप यहाँ मेरे कंप्यूटर स्क्रीन पे देख सकते हैं जो मैंने लाइव परसिस्टेंट पेन ड्राइव के थ्रू पैरट को रन करवाया था वो सक्सेसफुली रन कर गया एंड ये मेरा Parrot os है जो लाइव रन कर रहा है। एंड फिर मैं यहाँ एप्लीकेशन पे क्लिक करता हूँ तो ये सारे कुछ आपको मिल जाएगा। यहाँ प्रोग्रामिंग का है, फिर सिस्टम टूल है, फिर पेन टेस्टिंग के लिए आपको काफ़ी सारे यहाँ पे सॉफ्टवेयर है। एंड ये नॉर्मल जैसे जिस तरीके से आप इंस्टॉल करके यूज करते हैं आप उसी तरीके से इसको यूज कर सकते हैं बिना अपने कंप्यूटर में इंस्टॉल किए हुए लाइव। एंड ये फिर इसका मेन्यू है। अगर आपको इसको टर्न ऑफ करना है तो आपको यहाँ पे ये दिख सकता होगा पावर ऑफ का बटन है, टर्न ऑफ द डिवाइस, तो आप इसको यहाँ से ऑफ भी कर सकते हैं। एंड अगर आप इसको चलते हुए अपने कंप्यूटर से पेन ड्राइव को निकाल लेंगे तब भी आपका ये काम करेगा। एंड आप देख सकते हैं कि मैंने अपने कंप्यूटर से ये पेन ड्राइव निकाल लिया एंड फिर भी ये वर्क कर रहा है। ये वर्क इसलिए कर रहा है क्योंकि ये आपके रैम में चल रहा है बिना कंप्यूटर में इंस्टॉल किए हुए। एंड अगर आपको अपने कंप्यूटर में पैरट को इंस्टॉल करना है तो आपको यहाँ पे दिख सकता है इंस्टॉल पैरट। तो अगर आपको इंस्टॉल करना है तो आप यहाँ इंस्टॉल पैरट पे क्लिक करके आप इसको इंस्टॉल भी कर सकते हैं। एंड अगर आपको बिना इंस्टॉल किए हुए यूज करना है तो आप इसको इस तरीके से लाइव रन भी कर सकते हैं। तो इस वीडियो में मैंने आपको कंप्लीट प्रोसेस बता दिया कि किस तरीके से हम लोग Parrot os का लाइव परसिस्टेंस पेन ड्राइव बनाएंगे। तो इस वीडियो को मैं यहीं पे एंड करता हूँ। एंड अगर आपका कोई क्वेश्चन है तो मेरे से कमेंट में पूछ सकते हैं।